हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel 5 minute study में। तो आज हम बात करने वाले हैं 26 फरवरी 2024 करंट अफेयर्स, जो सही परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए बिना लेट किए हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप रोजाना करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारे YouTube channel 5 minute study को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपका पहला सवाल है, हाल ही में केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया गया? हाल ही में केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया गया है? आपके ऑप्शंस हैं ए 22 फरवरी, बी 24 फरवरी, सी 23 फरवरी, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 24 फरवरी, ऑप्शन बी 24 फरवरी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे सवाल पे। तो आपका दूसरा सवाल है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी कहाँ global textile expo Bharat Tex 2024 का उद्घाटन करेंगे? हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी कहाँ global textile expo Bharat Tex 2024 का उद्घाटन करेंगे? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी नई दिल्ली, ऑप्शन सी नई दिल्ली। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे सवाल पे। आपका तीसरा सवाल है, आपका तीसरा सवाल है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के पहले बीबीसी चेयरमैन बने हैं? हाल ही में कौन भारतीय मूल के पहले बीबीसी चेयरमैन बने हैं? तो इसका सही जवाब है option A doctor Samir Shah, option A doctor Samir Shah. चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने चौथे सवाल पे। आपका चौथा सवाल है, हाल ही में किसे भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? हाल ही में किसे भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा, जल्दी बताइए आप लोग, इसका सही जवाब होगा option B Ashok Saraf, option B Ashok Saraf. <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका पांचवा सवाल है, हाल ही में एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड की पहली सौर परियोजना का परिचालन कहाँ शुरू हुआ है? हाल ही में एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड की पहली सौर परियोजना का परिचालन कहाँ शुरू हुआ है? आपके ऑप्शंस हैं A Bhopal, B Kolkata, C Chhattisgarh, D इनमें से कोई नहीं। जल्दी बताइए। तो इसका सही जवाब होगा option C Chhattisgarh, option C Chhattisgarh. चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपका छठा सवाल है, हाल ही में भारतीय मूल की किस महिला को टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर चुना है? हाल ही में भारतीय मूल की किस महिला को टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर चुना है? तो इसका सही जवाब होगा option B Leena Nair, option B Leena Nair. चलिए आगे बढ़ते हैं अपने सातवें सवाल पे। आपका सातवां सवाल है, हाल ही में किस देश में मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 का आयोजन होगा? हाल ही में किस देश में मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 का आयोजन होगा?
आपके ऑप्शंस हैं ए चीन, B Japan, C Spain, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा option C Spain, option C Spain. चलिए हम अपने अगले सवाल पे चलते हैं। आपका आठवां सवाल है, हाल ही में एसजेवीएन ने कहाँ 50 मेगावाट के गुजराई सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया है? हाल ही में एसजेवीएन ने कहाँ 50 मेगावाट के गुजराई सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब होगा option B Uttar Pradesh, option B Uttar Pradesh. चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपका नौवां प्रश्न है, हाल ही में कहाँ मिस वर्ल्ड 2024 की शुरुआत हुई है? हाल ही में कहाँ मिस वर्ल्ड 2024 की शुरुआत हुई है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option C Bharat, option C Bharat. चलिए आगे बढ़ते हैं अपने दसवें सवाल पे। आपका दसवां सवाल है, हाल ही में कहाँ पहली बार महाराष्ट्र एमएसएमई डिफेंस एक्सपो आयोजित किया जाएगा? हाल ही में कहाँ पहली बार महाराष्ट्र एमएसएमई डिफेंस एक्सपो आयोजित किया जाएगा? तो इसका सही जवाब है option B Pune, option B Pune. चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अपने ग्यारह सवाल तरफ चलते हैं। आपका ग्यारहवां सवाल है, हाल ही में किसे लता मंगेशकर पुरस्कार मिला है? हाल ही में किसे लता मंगेशकर पुरस्कार मिला है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A Suresh Wadkar, option A Suresh Wadkar. चलिए हम अगले सवाल पे चलते हैं। आपका अगला सवाल है, चलिए हम अगले सवाल तरफ बढ़ते हैं। आपका अगला सवाल है, हाल ही में कार्यस्थल पर हिंसा और उत्पीड़न को समाप्त करने के लिए आईएलओ कन्वेंशन को मंजूरी देने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? हाल ही में कार्यस्थल पर हिंसा और उत्पीड़न को समाप्त करने के लिए आईएलओ कन्वेंशन को मंजूरी देने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option C Philippines, option C Philippines. चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपका तेरहवां सवाल है, हाल ही में किसे राज्य सरकार ने Muslim marriage and divorce act को खत्म किया है? हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुस्लिम मैरिज और डिवोर्स एक्ट को खत्म किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B Assam, option B Assam. चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने चौदहवें सवाल पे। आपका चौदहवां सवाल है, हाल ही में किसे एफएटीएफ को वित्तीय अपराध निगरानी सूची से हटा दिया गया है? हाल ही में किसे एफएटीएफ को वित्तीय अपराध निगरानी सूची से हटा दिया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A UAE, option A UAE. हम आगे बढ़ते हैं। आपका अगला सवाल है, दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारत की पहली गति शक्ति अनुसंधान पीठ कहाँ स्थापित की जाएगी?
हाल ही में भारत की पहली गतिशक्ति अनुसंधान पीठ कहाँ स्थापित की जाएगी? जल्दी, तो इसका सही जवाब हो जाएगा option C IIM Shillong. Option C IIM Shillong, IIM Shillong.